वो करती हैं अपनी मनमर्जियां और सुनती हैं सिर्फ दिल की, जिसका नाम है शबाना और चहेती हैं पूरे मुल्क की। कभी रनिंग शादी की चुलबुली निम्मी बनकर तो कभी पिंकी स्ट्रॉन्ग हेडेड मीनल अरोड़ा। आज लेने वाली हैं किसी से बदला। आइए जानते हैं ये बदला किससे है। Navodaya Times और पंजाब केसरी के खास शो में hello Taapsee Pannu.
Hi, as was a बहुत ही प्यारा लिखा हुआ introduction, thank you. <laughs>
My pleasure. अच्छा तापसी, ये जो बदला है, you know, ये जो रिवेंज है, ये आखिर क्यों है और किससे है?
मैं पहली बार कोई मर्डर मिस्ट्री कर रही हूँ।
Yes. तो जॉय घोष के साथ।
तो हाँ, वो भी मतलब थ्रिलर्स का जो दी डायरेक्टर है थ्रिलर्स के लिए, उनके जो थ्रिलर्स का थ्रिल होता है वो कुछ अलग ही होता है सुजॉय घोष की। सो, अब उनकी पिक्चर करी है तो मैं भी चाहूँगी कि ऑडियंस बताए मुझे देखने के बाद कि उन्हें कैसी लगी या किसने बदला लिया, किससे लिया, कैसे लिया।
या बदला जायज़ है कि नहीं?
हाँ, वो भी बता दीजिएगा। अभी तो फ़िलहाल मैं इतना बोल सकती हूँ कि ऐसी पिक्चर है जो मैंने कभी मतलब इस तरह का जॉनर नहीं किया, तो कोई बहुत सॉलिड रीज़न रहा होगा मैंने ये वाला ही इस समय ही क्यों किया, ये वाला कैरेक्टर ही क्यों प्ले किया, ये वाली स्टोरी ही क्यों चुनी। मैं हर बार ये बात कहती हूँ और शायद धीरे धीरे हर फिल्म से ये बात आ, कहीं कुछ हद तक प्रूव करती हूँ कि आप मेरे पे विश्वास करो कि देखने लायक होगी। <laughs> मतलब कुछ करा है मैंने तो सोच समझ के ही चूज़ किया होगा, कुछ अलग होगा।
डेफिनेटली। अच्छा, it's not a one time watch, बार बार देखने का मन करेगा,
ऑफ कोर्स यूजुअली क्या होता है कि एंड तो यार हमारे को मोर और लेस हर पिक्चर का पता ही होता है ना कि एंड में तो ये हो ही जाएगा, एंड में तो जैसे कि कोई इस तरह का केस है तो चलो एंड में तो पता चल ही जाएगा किसने किया है, या फिर कोई लव स्टोरी है तो एंड में मिल ही जाएंगे, पता है।
मिल ही जाएंगे लवर्स।
तो एंड देखने के लिए थोड़ा ना हम पिक्चर देखते हैं, हम ये देखने के लिए देखते हैं कि कैसे पहुंचे एंड तक।
अच्छा तापसी, फिल्म की टैगलाइन है कि बदला लेना हर बार सही नहीं होता, लेकिन माफ कर देना भी हर बार सही नहीं होता। आप बदला लेने में यकीन रखती हैं या माफ कर देती हैं?
I think uh, कोई इंसान इंसान नहीं फिर भगवान है अगर वो बदला नहीं लेता या भावना नहीं रखता बदले की, क्योंकि एक बहुत ही नेचुरल ह्यूमन इमोशन है। अगर आप ये कहते हैं कि भाई आप तो हमेशा माफ़ कर देते हैं ना, तो भाई आप तो इंसान ही नहीं हैं, आप तो पूछने लायक चीज़ हैं। अब अ, तरीका बदल जाता है, दस साल के होते तो बदला अलग तरीके से लिया जाता है, तीस साल के होते तो अलग तरीके से लिया जाता है।
अच्छा, ऐसा पढ़ा मैंने और ऐसा you know ऐसा भी कहा जा रहा है कि 2016 में एक स्पेनिश फिल्म आई थी द इनविजिबल गेस्ट, तो क्या बदला उसका ऑफिशियल हिंदी रीमेक है, उसे हम माने?
जी बिल्कुल मानिए। पहला क्रेडिट आपने जो देखा है, आपने अगर किस जो लोगों जो लोग ट्रेलर ढंग से नहीं देखते हैं उन लोगों के लिए मैं इन वर्ड्स क्लैरिफाई कर देती हूँ। ट्रेलर अगर आप देखें तो अंत में जहाँ क्रेडिट सारे आते हैं, सबके नाम लिखे आते हैं जो जो इन्वॉल्व है पिक्चर में, ठीक आपको पिक्चर के नाम के नीचे सबसे पहला क्रेडिट जो होगा स्टोरी और स्क्रीन प्ले का, वो आपको दिखाई देगा, नाम है ओरियोल पोलो।
ओके।
और वो कोई इंडियन इंसान नहीं है। सबसे पहला क्रेडिट उनको दिया गया है क्योंकि ये एक ऑफिशियल हिंदी रीमेक है और उनको सबसे पहला क्रेडिट इसलिए दिया।
अच्छा। हिंदी रीमेक है।
शुजॉय ने अपने लिए अडेप्टेड स्क्रीन प्ले का क्रेडिट लिया है, जो कि काफ़ी राइटर्स और डायरेक्टर्स ये वाला नहीं लेते हैं।
ओके।
आप इधर भी देख लीजिए, आपके जो बोर्ड लगे हैं इसमें ओरियोल पोलो का नाम लिखा है।
हम्म।
आ, तो या सो इनको बाकायदा क्रेडिट दिया गया है कि उनकी स्टोरी है। हम लोगों ने ऑब्वियसली जब किसी यूरोपियन सिनेमा को आप हिंदी में बनाएंगे तो वैसा का वैसा तो बना नहीं सकते। सबसे बड़ा आ, सबसे बड़ा चेंज अगर लोगों को सुनना ही है चेंजेस के बारे में, सबसे बड़ा चेंज ये है कि ओरिजिनल के अंदर जो मेरा किरदार है वो एक लड़के का था, जो बच्चन सर का किरदार है वो एक लड़की का था।
ओके। अच्छा।
सो ये चेंज किया गया है पूरा। अब इसको चेंज करने की वजह से जब आप प्रोटैगनिस्ट के जेंडर रिवर्स कर देते हैं तो बहुत और चीज़ें रिवर्स हो जाती हैं, क्योंकि एक लड़की का प्रॉब्लम को डील करने का तरीका अलग होता है, एक लड़के का अलग होता है, उसकी लाइफ में इक्वेशंस अलग होती हैं अपनी फैमिली और दोस्तों के साथ और बिजनेस और ये सब चीज़ें संभालने का तरीका थोड़ा अलग होता है।
और एक लड़के का
तो वो ही सबसे मेजर चेंज है जो बाकी सारे चेंजेस ट्रिगर करता है।
डेफिनेटली। अब बच्चन साहब की बात हुई है तो पिंक में मीनल अरोड़ा की मदद की थी दीपक सहगल ने और यहाँ पर नैना की मदद कर रहे हैं बादल गुप्ता, तो ये क्या कनेक्शन है?
हाँ जी, हाँ जी, ये कनेक्शन ये है कि मेरे प्रोड्यूसर्स के पास बहुत बहुत पैसा है, वो इतना एक्सपेंसिव लॉयर अफोर्ड कर सकते हैं अमिताभ बच्चन जैसा। बात ये है <laughs> मेरे पास होना हो, मेरे प्रोड्यूसर्स के पास बहुत पैसा है। वेल या आई मीन एक तरह की ना कहते हैं बेट बोलते हैं ना कि चलो एक तरह से एक टेम्प्ट करने वाली चीज़ है कि हम दोनों वापस एक पिक्चर में आ रहे हैं। ये कोर्ट रूम ड्रामा तो नहीं है पिंक की तरह, कोर्ट के बाहर ही सेटलमेंट कर लेते हैं हम, बट ये भी वही है जहाँ वो मेरे लॉयर हैं, मैं उनकी क्लाइंट हूँ।
तब भी आपसे एक सच जानना चाह रहे थे और यहाँ पर भी आपसे सच जानना चाह रहे हैं।
हाँ, बट वहाँ पे भी मैं सच शुरू से बोलती आ रही थी कि मैंने नहीं किया कुछ एंड ऑल, मैं सही हूँ, और इधर भी बोल रही हूँ कि मैं सही हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। बट तरीका उनका होता है हर बारी सच सामने लेके आने का, इसमें भी उनका ही तरीका है, किस तरीके से वो सच को सामने लेके आते हैं और अपने क्लाइंट को डिफेंड करते हैं।
तरीका है।
आ, उसके अंदर बस इस चीज़ के अलावा कि वो मेरे लॉयर हैं और मैं उनकी क्लाइंट हूँ, पिंक और बदला में और कुछ भी सिमिलर नहीं है।
अच्छा।
हमारे लिए एक ना पॉजिटिव चीज़ हो गई कि हम दोनों सेम तरह के रोल में थे कि क्लाइंट हूँ और वो लॉयर हैं, ताकि ऑडियंस शायद इसी वजह से हमारी तरफ अट्रैक्ट होके आ जाए पिक्चर देखने कि इन्होंने ऐसा पहले किया था, पता नहीं शायद इस बारी भी उतना ही अच्छा कुछ कर दें, शायद इस वजह से वो हमारे को एक मौका दे दें। क्योंकि बट ये वो मौका मिलने के बाद जब आएंगे थिएटर में तो पाँच मिनट के अंदर उनको सब कुछ भूल जाएगा पिंक का, क्योंकि इसके अंदर कुछ भी वैसा पिंक जैसा सिमिलर नहीं है।
अच्छा।
मेरा खुद का कैरेक्टर स्केच जो है वो एकदम ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मीनल अरोड़ा तो मतलब जिस तरह का हादसा हुआ था उसके साथ और जिस तरह की प्रॉब्लम में फंसी थी वो, ऐसा इसके साथ कुछ नहीं है। नैना सेठी जो है आ, खुद अपने आप सेल्फ मेड बहुत strong, smart, shrewd to an extent, borderline arrogant तरह की कैरेक्टर है, जिसने सब कुछ फ्रॉम स्क्रैच अपने आप क्रिएट किया है। एक फॉरेन कंट्री के अंदर, स्कॉटलैंड में बेस्ड है, उसने अपनी कंपनी खुद खड़ी करी है। तो इतने बड़े मुकाम पे पहुंचने के बाद एक गलती की वजह से, जो कि वो हस्बैंड है उसका, बेटी है, बट उसका एक रिलेशनशिप बन जाता है एक लड़के से, उस गलती की उस गलती को तो वो मानती है, बट उसकी वजह से इतना बड़ा इल्ज़ाम उसके ऊपर मर्डर का जो लग गया है, वो उसको फाइट करने से नहीं घबराएगी। और इतना बड़ा जो उसने कंपनी खड़ी करी है अपने नाम पे, वो कुछ भी करके उसको हाथ से नहीं जाने दे सकती है। तो वो बहुत एक एडमेंट और एक बहुत ही ज़िद्दी समझ लीजिए और बहुत ही एक स्मार्ट किस्म की लड़की है। वो मीना अरोड़ा जैसे ऐसे नहीं कि फरिश्ता आया है कोई उसको बचाने, दीपक सहगल जैसा। यहाँ पे उसने अपॉइंट किया है लॉयर, खुद अपने पैसे दे के लॉयर को कि भाई you have to fight my case kind of a thing.
अच्छा।
So ये जो हमारी इक्वेशन केमिस्ट्री है बच्चन सर के साथ इस फिल्म के अंदर, वो बहुत अलग है पिंक से।
क्या बात है। अच्छा, यहाँ पर बात हुई है कि जो नैना है बड़ी स्ट्रॉन्ग हेडेड है, इंडिपेंडेंट वुमन है और वुमन ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स में ही महारत हासिल है सुजॉय घोष को। <laughs> कहानी हो गया, कहानी टू हो गई, तो अभी फिलहाल सुजॉय के साथ आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा?
जब ये पिक्चर की स्क्रिप्ट सुनी थी ना, तो उस समय और कोई था नहीं उस फिल्म के अंदर, सबके साथ साइमल्टेनियसली बात चल रही थी। एक्टर के को I was one of the first to read the script and simultaneously directors को पिच हुई थी, डायरेक्टर को पिच हुई थी और को एक्टर को भी पिच हुई थी।
So you were the first one.
मुझे नहीं पता था कि कौन होने वाला है पिक्चर में। तो मैंने जब स्क्रिप्ट पढ़ी थी तो मैंने जब प्रोड्यूसर को बोला कि अच्छा मैं करने को तैयार हूँ, uh, फिर मैंने फ़ोन घुमाया सुजॉय को और उसको बोला कि ये तो आपकी वाली फिल्म है, typical perfect thriller, typical Sujoy Ghosh thriller, character लड़की का भी इतना सॉलिड है कि आपसे लोग मतलब एक्सपेक्ट करेंगे ऐसा कुछ।
Okay,
उस समय वो क्या, उसका मानना था कि भाई नहीं, मैं अडेप्टेड है, मतलब ऑलरेडी हो चुकी है, मैं क्यों करूं, मैं कुछ और कर लेता हूँ, मेरे पास अपनी स्क्रिप्ट्स हैं, या फिर मैं इससे बेहतरीन शायद इससे बेहतर ना बना पाऊँ, अगर नहीं बना पाया बेहतर तो क्या फ़ायदा करने का, बड़े एक्सक्यूजेस।
but आप कन्विंस थी शुरू से?
मैं कन्विंस थी कि मेरे को ये करनी है और ये सुजॉय बेस्ट होगा इसको करने के लिए। तो उसने मना कर दिया था मुझे। फिर कुछ तीन चार महीने बाद मुझे पता चला प्रोड्यूसर से कि बच्चन सर एंड सुजॉय दोनों पिक्चर में आ चुके हैं। उस समय मैंने मेरे को मैंने एकदम से सुजॉय को फ़ोन घुमा के मैंने कहा अच्छा तो मैंने बोला तो आप नहीं आए, बच्चन सर ने बोला है तो आ गए हैं।
अच्छा,
सो, उस से, उस समय से लेके अब तक मैं उनको इसी बात का बहुत ताना मारती हूँ कि <laughs> आप मेरी वजह से नहीं, आप बच्चन सर की वजह से पिक्चर कर रहे हैं। तो हाँ, जैसे भी सही, मैं बहुत खुश हूँ कि उनके हाथ में ये पिक्चर गई। जहाँ सुजॉय का नाम आता है क्रेडिबिलिटी बढ़ जाती है फिल्म की, तो मतलब आधा काम वहीं हो जाता है।
डेफिनेटली,
तो कौन कौन सी एक्ट्रेस स्पेशली नहीं काम करना चाहेगी सुजॉय के साथ।
टोटली। एंड uh, मैं डेफिनेटली इस तिकड़ी को देखना चाहूँगी कि ये बदला कैसे लिया गया, क्यों लिया गया और किसके लिए लिया गया, टू बी प्रिसाइज।
एंड अगेन ट्रेलर देख के ना ऐसा लग रहा है कि नैना सेठी का जो कैरेक्टर है उसमें नैना भी कुछ छुपा रही है, कुछ उसमें ग्रे शेड्स हैं, हम्म। कभी वो विक्टिम लगती है, कभी ऑन एंड ऑन एक बड़ा पॉजिटिव कैरेक्टर लगता है, नेगेटिव कैरेक्टर लगता है। तो मैं मुझे पता है आप नहीं बताएंगी क्योंकि इससे हम कैच कर लेंगे, लेकिन स्टिल एक बहुत सारे आपके फैंस हैं जो जानना चाहेंगे कि इस बार तापसी पॉजिटिव कैरेक्टर में है या ग्रे शेड में?
Um, वैसे तो प्रेडिक्ट करना आई होप मुश्किल ही रहे लोगों से, क्योंकि मैंने करी ही इसलिए कि लो-, लोग इतनी आसानी से ऑब्वियस चीज़ें देख ना पाएँ, अ, ट्रेलर में। और ट्रेलर ये तो सबको पता ही होगा, ट्रेलर मिसगाइड करने के लिए ही काटा जाता है थ्रिलर्स का, कि आपको एग्जैक्टली ना पता चल पाए।
लगे कुछ और हो कुछ।
हाँ, अगर ट्रेलर में सब दिखा देंगे तो शायद पिक्चर दिखाने का फ़ायदा ही नहीं होता। बट हाँ, इसके अंदर, अ, मेरे कैरेक्टर में ही नहीं, सबके कैरेक्टर्स गिनते चुनते के कुछ चार पांच कैरेक्टर्स हैं पिक्चर में, ज़्यादा लोग नहीं हैं। सबके कैरेक्टर्स में एक लेयर छुपी हुई है, बड़ी मल्टीपल लेयर्स छुपी हुई हैं एक्चुअली। कौन किस समय अपना कौन सा पत्ता खोलता पता नहीं।
अच्छा,
तो वो including Badal Gupta, including Naina Sethi and other characters also in the film.
Naina Sethi,
किसी को फेस वैल्यू पे मत लेना, कभी भी कोई भी कुछ भी नई चीज़ तुम्हारे सामने रख देगा। एंड इसलिए अपने ऑडियंस को बोलती हूँ कि, अ, बस एक मस्त सी राइड के लिए आओ, आपको बड़ा मतलब रोलर कोस्टर जैसा फील होगा जब आप पिक्चर देख रहे होगे।
क्या बात है। और इस रोलर कोस्टर राइड पे जल्दी हम बैठने वाले हैं। हाँ जी, प्लीज। आठ मार्च को पिक्चर रिलीज हो रही है, इंटरनेशनल वुमेन्स डे है और तापसी जानी जाती है वुमेन ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स पे काम करने के लिए, कितनी लड़कियों की आइडल है वो।
हाँ,
तो ये आठ मार्च की जो रिलीज डेट है आपने सेलेक्ट की,
नहीं इतनी नहीं हुई है मेरी अभी कि मेरी इतनी नहीं चलती है कि मैं अभी रिलीज डेट डिसाइड करूँ पिक्चर की।
बट कुछ तो अहम रोल रहा ही होगा because
नहीं, एक्चुअली आई डोंट थिंक कि प्रोड्यूसर्स ने ये सोचा। फ्राइडे था आठ मार्च को एक तो, दूसरा आई थिंक जब अनाउंस हुआ तो मेरी बत्ती उस टाइम ना, uh, मैं, जब अनाउंस हुआ तो मेरे लिए भी सरप्राइज था कि अच्छा अनाउंस हो गई रिलीज डेट ऑलरेडी।
अच्छा,
uh, कुछ चार पाँच दिन ही हुए थे पिक्चर शूट करते हुए एंड ऑलरेडी अनाउंसमेंट आ गई थी कि आठ मार्च को। तो पढ़ते साथ मेरे बत्ती जली थी मेरे दिमाग में, तो विमेंस डे है। बट अच्छा इसलिए लगा था क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से सोच रही थी कि यार मेरी कोई पिक्चर ना रिलीज़ होनी चाहिए विमेंस डे पे, considering most of my films are with very strong female characters. So I really hoped and wished कि एक दिन मेरी पिक्चर विमेंस डे पे रिलीज़ होनी चाहिए।
definitely
वो ये वाली होगी ये नहीं सोचा था मैंने, बट uh, हो रही है तो मैं बहुत खुश हूँ।
हर फिल्म का जो फैसला होता है वो रिलीज के बाद होता है, चलेगी नहीं चलेगी, चलेगी, लेकिन तापसी ने एक ऐसा ट्रेंड सेट किया है कि पिक्चर आ रही है ना अच्छी होगी, देखने ज़रूर जाएंगे। तो एज अ वुमन और as a woman actress, you know, एक वुमन ओरिएंटेड पिक्चर पे जब पूरे आपके कंधे पे जिम्मेदारी होती है तो उस चीज़ का प्रेशर फील होता है कि यार पिक्चर की कहानी सिर्फ मेरे इर्द गिर्द है?
um, प्रेशर नहीं फील होता। स्टार्टिंग में क्या था कि ऑप्शन नहीं था मेरे पास, ऐसी पिक्चरें ही आती थी जो लोगों को लगता था कि एक लड़की के कंधे पे होगी। मुझे नहीं लगता था कि उस, उस early stage of my career में क्यों कोई मेरे पे इतनी बड़ी जिम्मेदारी डालेगा। तो मुझे लगता, मुझे उस टाइम, उस टाइम आइडिया नहीं होता था। अब जैसे जैसे नंबर ऑफ फिल्म्स मेरी बढ़ती जा रही हैं with such a strong character, तो अब लोग मुझे बत-, बोलने लग गए हैं कि जैसे कल परसों कोई राइटर मुझे फिल्म पिच कर रहा था एंड मैंने उनसे पूछा अच्छा इसका जॉनर क्या है, क्या ये लड़का लड़की की कहानी है या फीमेल प्रोटैगनिस्ट है, तो कहते हैं ऑफकोर्स फीमेल प्रोटैगनिस्ट, मजाल हमारी तुम्हारे को कुछ और पिच करे।
अच्छा।
तो मैं <laughs> तो मैं कह रही हूँ कि ऐसा मैंने सोचा नहीं है कि मैं सिर्फ फीमेल प्रोटैगनिस्ट वाली फिल्में करनी है, बट होता क्या है जब पिक्चर चलने लग जाती है तो ऑटोमेटिकली दे अज्यूम कि अच्छा ये इस तरह की पिक्चरें इसकी चलती हैं बहुत, तो इसके पास लेके आना चाहिए। And I assume they are not a lot of girls who do that very often in the industry, I feel. So that is why it becomes like an obvious choice मेरे पास आना। कोई प्रेशर फील नहीं होता, इनफैक्ट अच्छा वाला प्रेशर फील होता है कि कुछ एक्सपेक्टेशन है लोगों को मेरी पिक्चर की, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि एक्सपेक्टेशन लेके घुसे थिएटर में। ऐसा नहीं कि चलो कोई भी पिक्चर देख लेते हैं टाइप्स, चलो ये लगी है देख लेते हैं, नहीं, मैं चाहती हूँ कि ऑडियंस ये सोच के घुसे कि मेरी पिक्चर होगी तो it will be worth their time and money.
कुछ नया देखने को मिलेगा।
It will more than that, it will be worth their time and money, because यार आज की तारीख में तीन घंटे निकाल के पिक्चर देखना थिएटर के अंदर, मतलब जब उनके पास और सौ चीज़ें हैं करने को।
डेफिनेटली। एंड तापसी, जहाँ पर बदला मूवी की हम बात करें, पूरी शूटिंग uh, जैसे आपने भी मेंशन किया, मैंने भी पढ़ा, स्कॉटलैंड में हुई है, तो शूटिंग के दौरान uh, कोई ऐसा खास लम्हा जब रील uh, नहीं रियल लाइफ में बादल गुप्ता जी ने आपकी मदद की हो,
मदद तो नहीं, मतलब वो ऐसे ब-, ऐ, कुछ ऐसा तो नहीं कि मैं किसी प्रॉब्लम में हूँ।
या कोई ऐसा खास लम्हा या कोई ऐसा मेमोरेबल मोमेंट जो आपको याद रहे?
जी, उनके साथ ना लोग लोग यूजुअली उनको ऐसे भगवान की तरह ट्रीट करते हैं। अ, मैंने देखा है काफ़ी आसपास के वो खुद ही बड़े मतलब ऑकवर्ड फील करते हैं कि यार मतलब ऐसे मत बिहेव करो यार, मतलब नॉर्मल बिहेव करो टाइप्स।
अच्छा।
तो मेरे साथ अलग ही हो जाता है कि मैं उनके साथ बड़ा नॉर्मली बिहेव करती हूँ, जैसे कि मैं किसी और को स्टार के साथ करूँगी। तो मेरे लिए चाहे मैं अभिषेक बच्चन के साथ बैठी हूँ चाहे अमिताभ बच्चन के साथ, मैं मेरा बात करने का जो तरीका होता है या जो जिन चीज़ों के बारे में बात करती हूँ मैं, वो सेम होती हैं। तो शायद इस वजह से जो हर दिन हर घंटा जो मैं उनके साथ बिताती हूँ वो बहुत रिलैक्स, मतलब वहाँ पे तो स्कॉटलैंड में हम जो भी छः आठ घंटे रोज़ शूट करते थे, लंच ब्रेक होती थी बीच में, वो वहीं बैठ के हमारा पूरा शूटिंग एक टेबल, एक, एक लिविंग रूम में एक टेबल के इर्द गिर्द हुआ है, वो वहीं बैठ के लंच कर लेते थे।
मैं पढ़ भी रही थी कि सारे क्रू के साथ आप लोग एक साथ खाना खाते थे।
हाँ, मतलब वो वहीं पे, क्योंकि अब वहाँ पे कहाँ बाहर निकल के अपार्टमेंट से आगे जाके वैन लगती थी तो वहाँ खाएँगे एंड ऑल, तो वो वहीं बैठ के खा लेते थे हम सबके साथ, क्योंकि कोई मतलब शुजॉय भी उनके साथ काम कर चुका है पहले काफ़ी बार, सबकी इक्वेशन उनके साथ है ऐसी कि इंक्लूडिंग मी, क्या ही डजेंट फील ऑकवर्ड।
सो आपके जितने भी कैरेक्टर्स हैं, जैसे रूमी हो गई, ज़िद्दी थी बड़ी मनमर्जियाँ में, या फिर शबाना हो गई, you know एक स्ट्रेंथ दिखती थी उसमें, या फिर पिंकी मीनल अरोड़ा हो गई, या अभी नैना सेठी हो गई, तो हर लड़की कहीं ना कहीं अपना एक अंश देखती है ऑन स्क्रीन कि यार मैं ज़िद्दी भी हूँ, मैं मेरे में स्ट्रेंथ होनी चाहिए।
हाँ,
तो स्पेशली जब आप ऐसी स्क्रिप्ट पढ़ती हैं, कैरेक्टर पढ़ती हैं, तो आपको लगता है यार नहीं, मुझे ना रियल लाइफ वाले कैरेक्टर ज़्यादा करने हैं।
ऐसा सोच के तो नहीं आती हूँ, बट, ये तो है क्योंकि जब पढ़ती हूँ स्क्रिप्ट तो मैं खुद ही एक एवरेज इंडियन गर्ल हूँ, एक एक नॉर्मल मा, मतलब मामूली से रेगुलर मिडिल क्लास फैमिली की लड़की हूँ खुद। तो जब पढ़ती हूँ तो ऑब्वियसली देखती हूँ कि अच्छा यार हाँ ये मेरे को सिमिलर सा लग रहा है, तो वो चीज़ अपने आप अट्रैक्ट कर जाती है मुझे कैरेक्टर में। और क्योंकि ऐसे मैंने कहा कि मैं एक बहुत ही मामूली सी लाइफ दिल्ली में जी चुकी हूँ before I became an actress, I was just like anyone else around. So शायद इस वजह से कन्विंसिंगली वो पोर्ट्रे भी हो जाता है on screen. And I think मेरी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है ये कि I can very convincingly portray a normal average girl on screen जो कि बहुत ही रियल है।
डेफिनेटली। एंड अगेन जाते जाते आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि लाइफ में अभी तक ऐसा कभी हुआ है कि बचपन में, कॉलेज में, कि आपको किसी पे बहुत गुस्सा आया और आपने बोला अब तुझसे तो मैं बदला लेके रहूँगी, तुझे तो सबक सिखाना ही सिखाना है, इन अ गुड वे?
कॉलेज के अंदर एक तरह का बदला था जो मेरे प्रोफेसर से मैंने शायद लिया था, क्योंकि उन्होंने uh, मैं क्लास ज़्यादा अटेंड करती नहीं थी क्योंकि मेरा मैं काफ़ी को करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्ट लेती थी, बट नंबर मेरे अच्छे आते थे। तो उन्होंने बोल दिया था कि आ, देखते हैं कैसे पास होती है ये प्रोजेक्ट के अंदर, क्योंकि प्रोजेक्ट के जो नंबर होते हैं वो प्रोफेसर हेड ऑफ डिपार्टमेंट के पास होते हैं। तो उन्होंने कहा देखते हैं कैसे पास होती है, क्लास अटेंड नहीं करती है। तो मैंने कहा चलो देखते हैं। तो मैंने जब प्रोजेक्ट बनाया था, एक ऐप डिज़ाइन करी थी आईफोन के लिए, उस समय आईफोन ज़्यादा फेमस नहीं था, तो वो करी थी जिसका अपने एक दो फ्रेंड्स के साथ सेम ग्रुप में, एंड वो लोग शायद उस टाइम वो जो टीचर था वो शायद पूछ भी नहीं पाए ज़्यादा क्वेश्चंस वाइवा के अंदर, क्योंकि वो एक ऐसी नई चीज़ थी शायद उनको भी नहीं पता थी उसके बारे में ज़्यादा। एंड वो यूनिवर्सिटी लेवल पे गया था प्रोजेक्ट सेलेक्ट होके अपने कॉलेज की तरफ से। सो, एक तरह से मेरे बदला लेने का तरीका ये होता है, कुछ ऐसा करो कि तुम दूसरे को किसी जवाब लायक छोड़ना छोड़ मतलब छोड़ो मत, हाँ मतलब that I think that is the best way to take revenge.
स्पीचलेस कर दिया था। Definitely. And last thing Taapsee, उन सभी ऑडियंस को, फैंस को, व्यूअर्स को कुछ कहना चाहेंगे कि बदला देखने ज़रूर आना और uh, ऐसा बदला है जो सालों साल याद रहेगा।
आई थिंक बहुत साल हो गए हैं कि हमारे इंडस्ट्री में कोई इंटरेस्टिंग मर्डर मिस्ट्री थ्रिलर नहीं आई है। ये एक बहुत पुराना जॉनर है जो कुछ हाल ही में मतलब कहीं घूम गया है, क्योंकि हम बहुत नई तरह की फिल्में एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, डिफरेंट जॉनर्स ट्राई कर रहे हैं। काफ़ी टाइम बाद एक अच्छी इंटेंस मर्डर थ्रिलर आने वाली है कि आपको मौका नहीं मिलेगा बीच में फ़ोन तक चेक करने का, इतनी ज़्यादा इंटेंस और आपको ग्रिपिंग लगने वाली है। तो ये कहूँगी इसलिए वुमेंस डे पे आ, सारी औरतें जाके पिक्चर देखना, साथ साथ में अपने father, son, brother, boyfriend, husband, anyone लेके जाके पिक्चर देखना, क्योंकि I think you will be proud of me.
क्या बात है। And definitely entire India is proud of you Taapsee.
और thank you so much,
So eighth March Badla release हो रही है, बदला आपको देखने जाना है। Thank you so much Taapsee, thank you so much.
thank you.